Hello students, I Dipendra welcome you all to Magnet Brains. आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, सेंगेज बुक, जो कि आपको IIT-JEE Mains और एडवांस के लिए मैथमेटिक्स Subject की तैयारी करवा रही है। आज हम आपका थर्ड चैप्टर शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है pair of straight lines. Pair of straight lines में हम पढ़ेंगे पहले तो general equation of the second degree in two variable. Exactly straight line से मिलके पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस कैसे बनता है, आप पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस पर कैसे आते हैं, सारी बातें हम करेंगे। और इसी टॉपिक से कि एक स्टैंडर्ड इक्वेशन कैसे बनती है उस बारे में भी बात करेंगे। हम ये सारी चीज़ें आपको दे रहे हैं students absolutely free of cost. Kindergarten से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक अलग अलग बोर्ड, अलग अलग मीडियम और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी आपको करवाई जा रही है absolutely free of cost. With that students शुरू करते हैं आज का लेक्चर। आप हमारी पीडीएफ और ई बुक्स के लिए भी हमसे रिक्वेस्ट कर सकते हैं। गेट नोट्स आपको एक लिंक दिखाई देगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां क्लिक करिए और नोट्स के लिए भी आप हमारी टीम से कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। मैं पॉइंट आपको ये समझाना चाहूँ कि pair of straight line exactly होता क्या है, आप इस बात को समझो। जैसे आपके पास दो स्ट्रेट लाइन्स हैं, आपके पास एक स्ट्रेट लाइन है एल वन, जिसे आप कहते हो let's say A one x, है ना, जिसे आप let's say कहते हो क्या students A one x plus B one y plus C one is equal to zero. और दूसरी स्ट्रेट लाइन जैसे आप कहते हो जैसे कि A two x plus B two y plus C two is equal to zero. अब जब चीज़ें इस तरीके से होती हैं, जब आपके पास दो स्ट्रेट लाइंस होती हैं, तो उनका ये कहना है कि स्ट्रेट लाइंस को पेयर फॉर्म में भी व्यक्त, जाहिर या एक्सप्रेस किया जा सकता है। इसका क्या मतलब है? मतलब दो स्ट्रेट लाइंस को एक कंबाइंड क्लब्ड सिंगल इक्वेशन से भी डिनोट कर सकते हैं, उनका ये कहना है। कैसे, इस बात पर आते हैं। I hope आपको ये दोनों बात समझ आ रही है। इसका क्या मतलब है सुनना। The most general form a quadratic equation in variable x and y is. अब सर ये क्या मतलब है? quadratic equation x और y में होने का मतलब है कि सर एक ऐसा एक्सप्रेशन, एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें x और y की टर्म्स में वो क्वाड्रेटिक है। इसका क्या मतलब? वहां पर आपको दिखेगा ए एक्स स्क्वायर, आपको बी वाई स्क्वायर और c, ये तीनों चीज तो दिखेंगी दिखेंगी। ऑफ कोर्स आपको एक्स वाई वाली टर्म भी दिखेगी, आपको एक्स वाली टर्म भी दिखेगी और आपको वाई वाली टर्म भी दिखेगी। तो ये बेसिकली एक quadratic equation है, ये डिग्री टू का एक पॉलिनॉमियल है, लेकिन ये x और y दोनों में है और ये x और y दोनों में क्वाड्रेटिक है। Now what do I mean by this, इस, इस इक्वेशन का मतलब क्या है, आप बस इस बात को समझ के रख लीजिए। अब आने वाले यानी कि स्ट्रेट लाइंस हम खत्म कर चुके हैं, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस के बाद सर्कल, पैराबोला, हाइपरबोला, एलिप्स, ये सारे जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के हम अलग अलग स्पेसिफिक कैटेगरी के कर्व्स पढ़ेंगे ना, वहां हम इसी इक्वेशन के अलग अलग वेरिएशंस, वेरिएंट्स और वर्जन्स पर बात करेंगे। ये बात याद रहेगी क्या? समझिएगा बात को ध्यान से। मतलब कुछ कुछ चीजें बदल जाएंगी, शायद कहीं पे ये नहीं होगा, कहीं पे कुछ और नहीं होगा, कहीं पे कुछ और होगा, और उनके अलग अलग वर्जन से ही आपके अलग अलग कर्व बनेंगे। कहीं पे कुछ कंडीशंस लग जाएंगी तो शायद पैराबोला बन जाए, कहीं पे कुछ कंडीशन लग जाएगी तो शायद इलिप्स बन जाए, कहीं पर कोई कंस्ट्रेंट लगा दिया जाए तो हो सकता है वो हाइपरबोला बन जाए। और बिल्कुल आप नेक्स्ट चैप्टर में ही जैसे ही हम पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस, एक छोटा सा चैप्टर है, ये खत्म करेंगे और जब हम सर्कल शुरू करेंगे तो सर्कल्स में आपको रियलाइज होगा कि इसी में थोड़े से मॉडिफिकेशन अभी बता देता हूँ। जब आप इसे हटा दोगे और ए और बी को सेम कर दोगे, मतलब एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट्स को सेम कर दोगे तो सर्कल बन जाएगा। तो ऐसे कुछ कंस्ट्रेंट्स, कंडीशंस और लिमिटेशंस लगा लगा कर आप इन इक्वेशंस को अलग अलग कर्व्स को डिनोट या रिप्रेजेंट करने में यूज कर सकते हैं। तो ये काफी हैंडी, काफी यूजफुल, काफी सिग्निफिकेंट और क्रूशियल इक्वेशन है अब आने वाले चैप्टर्स के लिए, क्योंकि इसी को हम यूज करेंगे, याद रखिएगा स्टूडेंट्स। तो यहां पर अभी आपसे क्या कहा जा रहा है, since it is an equation in variables x and y, it must represent the equation of a locus in a plane. Of course, x और y में ये इक्वेशन है और ये किसी प्लेन में, ऑफ कोर्स आपका x और y वाला जो प्लेन है बेसिकली उसमें किसी पॉइंट का लोकस ये डिनोट करती है। अब सुनिएगा ध्यान से आगे की बात। It may represent a pair of straight line, circle, parabola, ellipse or hyperbola. This is exactly what I'm trying to convey here, है ना? If it represents a pair of straight lines, अब वही कंडीशन की हम बात करने वाले हैं कि अगर ये जो इक्वेशन आपको दी गई है जो एक्स और वाई में क्वाड्रेटिक है, अगर ये एक pair of straight lines represent करती है तो किन हालातों, किन सर्कमस्टांसेस, किन कंडीशंस के अंदर ये एक pair of straight line represent करेगी। क्या आपको मेरी बातें समझ आ रही हैं? उसी पे बात करते हैं, सुनिएगा ध्यान से। Then expression on LHS, then expression on LHS must get factorized into two linear expressions. मैं आपको जो समझाना चाह रहा हूँ वो ये स्टूडेंट्स कि आपकी जो दो इक्वेशंस थी, क्या a1x plus b1y plus c1, ये आपकी पहली स्ट्रेट लाइन थी और दूसरी स्ट्रेट लाइन थी क्या थी students, a2x plus b2y plus c2, और इन दोनों का प्रोडक्ट अगर मैं जीरो के इक्वल रख दूं तो आप खुद सोच के देखो स्टूडेंट्स, जब ये कुछ क्रिएट होगा तो कैसे हो जाएगा। देखो आप a one a two x square, फिर क्या बन जाएगा a one b two y, फिर आपको यहाँ से क्या मिल जाएगा, फिर आपको मिल जाएगा a one c two x, फिर इसी तरीके से b one a two x, फिर आपको मिल जाएगा b one b two y square और फिर b one y b one c two y, इसी तरीके से c one a two x, c one b two y और सी वन सी टू। तो टेक्निकली आपको हर तरीके की टर्म मिलेगी, आपको एक्स स्क्वायर वाली भी टर्म मिलेगी, आपको वाई स्क्वायर वाली भी टर्म मिलेगी, आपको एक्स वाई भी मिलेगा, आपको सिंगल एक्स सिंगल वाई और कांस्टेंट टर्म भी मिलेगी, जो कि बेसिकली कुछ नहीं है यही। अब उनका ये कहना है कि हम sir circle, parabola, hyperbola, ellipse इन सब के बारे में इन चैप्टर्स के दौरान बात करेंगे। अभी मैं स्पेसिफिकली आपसे बात करूं तो ये जो इक्वेशन है ये स्ट्रेट लाइंस के पेयर को तब डिनोट करेगी जब आपकी इक्वेशन दो अलग-अलग लीनियर इक्वेशंस में फैक्टराइज हो जाए।
और फैक्टराइज हो जाने का मतलब क्या है, अब दो चीजों का प्रोडक्ट जीरो है, मतलब या तो ये जीरो या ये जीरो या दोनों जीरो। तो ये जो दोनों जीरो थी ये वही तो थी स्टूडेंट्स, ये दो इक्वेशंस ही तो थी स्ट्रेट लाइंस के अलग अलग, बट इन्हें क्लब्ड कंबाइंड एक सिंगल मैनर में रिप्रेजेंट करने का ये तरीका होगा। क्या ये बात आप सभी को समझ आई? कोई डाउट यहाँ तक? मेरे ख्याल से तो परेशानी नहीं है। सर अगर यहाँ तक परेशानी नहीं है तो यही बात मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ। मैं हमेशा कहूँगा कि इससे रटने या याद करने की जरूरत नहीं, ऐसा ऐसा फॉर्मूला मत याद करिएगा, हटाइए इसे, भूल जाइए। तो करना क्या है, इससे भी बिल्कुल याद नहीं रखना है। मैं कहना चाह रहा हूँ कि एक्चुअली जो क्वेश्चन आएंगे ना वो कुछ न्यूमेरिकल रिप्रेजेंटेशन होगा, और उस न्यूमेरिकल रिप्रेजेंटेशन को इस श्रीधर आचार्य मेथड से तो बिल्कुल आप ट्राई में, ये श्रीधर आचार्य आप देखो उसने एक्स में सॉल्व कर लिया, उसने क्या बोला कि सर ये क्वाड्रेटिक है। कैसी क्वाड्रेटिक है? A x square plus b x plus c is equal to zero. तो क्वाड्रेटिक में क्या होता है, आई होप आपको याद आ रहा है, minus b plus minus b square minus four a c under root में अपॉन टू ए। ये वही इक्वेशन क्वाड्रेटिक उसने सॉल्व किया है एक्स में क्वाड्रेटिक ट्रीट करके। मैं कह रहा हूँ ऐसे नहीं करेंगे हम, हम ऐसे नहीं करेंगे, हम हमारी standard splitting the middle term और ये सारे अलग अलग तिकड़ा मिला के दो फैक्टर्स बना लेंगे। मेरा यकीन करिए आप हर क्वेश्चन में क्लिक कर जाएगा, पर बशर्ते आपको ये आइडिया लगना चाहिए कि वो जो आपको इक्वेशन दी गई है वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स है, तभी वो फैक्टराइज होगी। और अगर वो फैक्टराइज हो रही है मतलब वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स है, और फैक्टराइज होके दो लीनियर इक्वेशंस बननी चाहिए। ऐसा नहीं कि सर देखो फैक्टराइज कर दिया तो फैक्टराइज करने के बाद लीनियर इक्वेशंस बननी चाहिए। लीनियर इक्वेशंस आई होप आप समझते हो, है ना। और अगर यहाँ आई होप ये रटने की जरूरत मेरा यकीन करिए नहीं है, इसकी बिल्कुल आपको आवश्यकता नहीं है, बस वो मैथमेटिकली आपको बताना चाह रहे हैं कि देखो चीज़ें ऐसे होंगी। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ इस बात को समझिएगा, बहुत ध्यान से सुनना। We must have x as linear expression in y, है ना। For that the expression under the square root must be a perfect square. और उसने एक और कंडीशन आपको बताई है, अब उनके अकॉर्डिंग ये कंडीशन है। मैं फिर से कहता हूं आपसे, सुनिएगा ध्यान से, आपकी जो स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन है कौन से स्टूडेंट्स, वो कह रहे हैं आपसे ए एक्स स्क्वायर है ना plus b y square plus of course कहीं ना कहीं जाकर आपको मिलता है सी, और इसमें कुछ और चीज़ें मिलती हैं, जैसे कि आपको क्या मिलता है, आपको मिलता है क्या, आपको मिलता है let's say two h, h नहीं है ना, आपको मिलता है टू एफ वाई है ना, आपको मिलता है टू जी एक्स है ना, और आपको मिलता है टू एच एक्स वाई। आपको रीज़न समझ आया मैंने ऐसा क्यों लिखा? आई होप ऐसा ही कुछ आपकी स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन को कहता है। अगर मैं इसे वेरीफाई करना चाहूँ तो एफ वाई जी एक्स बिल्कुल सही, मेरे ख्याल से मैंने सही लिया है, एफ वाई जी एक्स और एच एक्स है ना। और ऑफ कोर्स इन दोनों में टू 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 जो हमने लिया है वो उन्होंने भी लिया है। ऐसा लेने का मतलब क्या है, रीज़न क्या है, मैं इसी बात पर आना चाह रहा हूँ। मान लो, मान लो ये जो इक्वेशन है, ये जो इक्वेशन है, if this represents a pair of straight line, if this represents a pair of straight lines है ना, तो आपसे मेरा ये कहना है, सुनेगा ध्यान से, उसने कहा कि सर ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन तब रहेगा जब आप इसे दो दो लीनियर इक्वेशंस में फैक्टराइज कर पाए, ए बी। जब आप फैक्टराइज कर ले तो ऑफकोर्स उन दोनों को अलग अलग दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशंस आप लिख पाएंगे। लेकिन सर क्या इसे चेक करने का, इसे देखने का कोई और तरीका नहीं है, कोई आसान तरीका, कोई बेहतर तरीका है? सुनिएगा ध्यान से। उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला कि सर मान लो ये एक एक्स में एक क्वाड्रेटिक है और अगर ये x में एक क्वाड्रेटिक है तो इसके रूट्स निकाले जा सकते हैं। तो उन्होंने इस तरीके से इसको लीनियर में फैक्टराइज किया, श्रीधर आचार्य मेथड। फिर वो कह रहे हैं अगर ये एक x में क्वाड्रेटिक है तो जो इसके रूट निकलेंगे, जब आप लीनियर इक्वेशन में कन्वर्ट करोगे तो अंडर रूट वाला जो पार्ट है, ये जो ऊपर न्यूमरेटर में अंडर रूट वाला पार्ट है, वही b square minus four a c, ये बिल्कुल सर पॉजिटिव होना चाहिए। तो उस कंडीशन को अगर आप अप्लाई करेंगे तो वो कंडीशन ये बनकर आती है, वो कंडीशन ये निकल के आती है। अब वही बात वापस जब आप पढ़ोगे क्या स्टूडेंट, जब आप पढ़ोगे एल्जेब्रा, जब आप पढ़ोगे एल्जेब्रा तो एल्जेब्रा में आपका एक चैप्टर आएगा डिटर्मिनेंट्स, है ना। डिटर्मिनेंट्स ने पूरी मैथ्स को बहुत आसान और सिंप्लीफाई कर दिया। जहां मैथ्स कहती है कि सर ये वो कंडीशन है, ये वो फॉर्मूला है जिसके थ्रू आप चेक कर सकते हो कि कोई जो ये आपको you know equation दी गई है ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करती है या नहीं, ये चेक करने की ये जो कंडीशन है इसका डिटर्मिनेंट एक अलग ही पहलू, अलग ही पर्सपेक्टिव देता है। और वो कहता है आप इतना मत रटिए, मेरे पास एक और आसान तरीका है जिससे आप और जल्दी चेक कर सकते हो। याद है जैसे लास्ट लेक्चर में, मतलब लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था कि तीन लाइंस कॉन्करेंट कब होती है, तो डिटर्मिनेंट ने बोला नहीं नहीं आपका तरीका आपके पास रखिए, मैं और आसान तरीका दे देता हूँ। जब उसने कहा कि ट्रायंगल का एरिया निकालने के लिए हो सकता है आपके पास स्टेयर मेथड हो, पर मैं डिटर्मिनेंट के थ्रू आपको एक और मेथड दे देता हूँ। तो डिटर्मिनेंट हमेशा हर चैप्टर में आपकी हेल्प करेगा, मेरा यकीन करिए। पर यहाँ पर कैसे वो हेल्प कर रहा है सुनिएगा ध्यान से। जब मुझसे कोई कहे कि वो जो आपका स्ट्रेट लाइंस का, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस का ये जो इक्वेशन है, और कोई कहे आपसे चेक करने के लिए कि ये है भी या नहीं, इसे आप कैसे चेक करेंगे, तो डिटर्मिनेंट ने कहा कि मेरे पास एक और आसान तरीका है। वो एक्चुअली यही है, वो बनाकर यही देगा, पर उसको देखने का, सॉल्व करने का नजरिया और तरीका आपका बहुत सुलझ जाएगा, बहुत बदल जाएगा। और वो तरीका है ये, वो तरीका है ये कि आप ए एच जी, मतलब ये बेसिकली आप सिमेट्रिक मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट बनाते हो, सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट। इसमें आप क्या करते हो, डायगोनल पे आप ए बी सी रख देते हो और एफ जी एच ऐसे प्लेस कर देते हो। आई रिपीट माई स्टेटमेंट, आप कैसे करते हो सुनिएगा ध्यान से। आप डायगोनल पे आपके ये एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर और ये कांस्टेंट टर्म्स रख देते हो, तो ये यहाँ पर ऐसे आ जाते हैं ए बी और सी। और सुनिएगा ध्यान से कौन कौन सी चीज़ें, ये जो आपके हैं एक्स वाई का कोफिशिएंट, एक्स का कोफिशिएंट और वाई का कोफिशिएंट, कौन कौन, एच जी एफ। तो आप एच यहाँ रख दीजिए, जी यहाँ रख दीजिए, एफ यहाँ रख दीजिए। सर रटने की जरूरत नहीं कि ऐसा ही करना है, आप सीधा सीधा प्रोसेस समझिएगा, ध्यान से सुनिएगा, और एच जी एफ यहाँ रख दीजिए। अगर ये डिटर्मिनेंट जो आप निकालें और अगर ये जीरो आ जाए, मतलब ये जो इक्वेशंस है, ये जो इक्वेशन है, ये दो लीनियर इक्वेशंस में फैक्टराइज हो जाएगी। And if it can be factorized in two linear equations then it means this represents a pair of straight lines.
किसी भी स्टूडेंट को कोई डाउट, कोई परेशानी, कोई दिक्कत, कहीं से कहीं तक कोई भी, कोई भी दिक्कत, कोई भी इशू, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ अगर आपको ये समझने में परेशानी है तो हम क्या करेंगे सुनिएगा ध्यान से। मैं हमेशा कहूँगा सर कि पहले तो आप एक्स स्क्वायर, वाई स्क्वायर और सी, ये जो कांस्टेंट टर्म है इनके कोफिशिएंट्स, मतलब एक्स और वाई, एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट्स और कांस्टेंट टर्म को आप कहाँ ले आइए, आप उन्हें लिख लिए डायगोनल पे। क्या बात आपको समझ आई? फिर आपके ये जो तीन चीज़ें हैं कौन कौन से सर, एक तो एक्स वाई का कोफिशिएंट का हाफ, एक आपके एक्स के कोफिशिएंट का हाफ और एक आपके वाई के कोफिशिएंट का हाफ। ये जो तीन चीज़ें हैं उन्हें एच जी एफ और ये एच जी एफ ऐसा रख दीजिए। क्या आपको ये बात समझ आई? आई होप आप ये पॉइंट अच्छे से डाइजेस्ट कर पा रहे हो। और जब आप इसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो डिटर्मिनेंट निकालना शायद हम जानते हैं सर, और जैसे ही आप डिटर्मिनेंट निकालें और अगर वो जीरो आ जाए तो आप कह दीजिएगा कि ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस बनाएगा। मैं कह रहा हूँ सर ऐसे नहीं देखना है तो ऐसे नहीं देखना है तो आप फैक्टराइज कर लो। और मान लो वो वेरिएबल की फॉर्म में दी और आपसे पूछा गया है कि ये pair of straight line represent करता है, तो वेरिएबल की इक्वेशन निकालने के लिए क्या करोगे? या तो आप ऐसा कुछ लगाओगे फॉर्मूला, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, पर सर वो फॉर्मूला थोड़ा सा ट्रिकी है, एक भी पार्ट कुछ मिस हुआ बहुत गड़बड़ हो जाएगी। तो क्या उस फॉर्मूले को याद रखने का आसान तरीका है? वही आपको सिखाना चाह रहा हूँ मैं स्टूडेंट्स। इसे मत भूलिएगा कि अगर कोई पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस दे दिया जाए और चेक करना हो, ये पूछा जाता है IIT-JEE Mains और एडवांस दोनों में, इस पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को चेक करना हो कि सर ये आपके you know इसमें फिट होता है या नहीं, ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करता है या नहीं, तो आप क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और कांस्टेंट हमको तो डायगोनल पे रखेंगे और एक्स वाई, एक्स और वाई के कोफिशिएंट्स के हाफ को यहाँ और यहाँ इस तरीके से एल शेप में प्लेस कर देंगे और इससे आप आसानी से इंश्योर कर सकते हैं। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत, कोई परेशानी इस बात को समझने को लेकर, अगर यहाँ तक कोई डाउट नहीं है तो ये स्टेटमेंट याद रहेगा। मैं चाहता हूँ आप इसे नोट कर लें, इसको अच्छे से नोट कर लें, ये बहुत काम की इन्फॉर्मेशन है और यही इस चैप्टर का क्रक्स है, यही इस चैप्टर का क्रक्स है। ये कौन सी लाइन के लिए स्टूडेंट्स, ये वही आपकी स्ट्रेट लाइन ए एक्स स्क्वायर है ना, प्लस मैं इसे ऐसे लिख लेता हूँ ताकि मैं भूलूँ ना, बी वाई स्क्वायर है ना, प्लस अब यहाँ पे आपके एक्स और वाई क्या जाएंगे टर्म्स और आखिर में कांस्टेंट। और इसी के साथ साथ अब ये उल्टा मैं लिख लेता हूँ, अगर इस फॉर्मूले में मुझे चीज़ें फिट करनी है तो मैं कैसे लिख लेता हूँ, एफ जी एच, तो मैं इसे लिख लेता हूँ टू एच एक्स वाई है ना, टू जी एक्स और प्लस टू एफ वाई, और ये किसके इक्वल हो, जीरो के। याद रहेगा क्या? तो ये वो लाइन है। बस इसे याद रखने का एक तरीका है मैंने जो बनाया है, आप चाहें तो इसे ऐसे भी याद रख सकते हो। फिर से सुन लीजिएगा, मैं बार बार ये बात इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसे भूलने के आपके चांसेस ज़्यादा हैं, इसलिए। तो आप क्या उठाओगे, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म, इन तीनों को, और फिर एक्स वाई, एक्स और वाई के कोफिशिएंट्स का हाफ है ना, इन तीनों को तो आप डायगोनल पर और इन तीनों को वैसे सिमेट्रिक बनाने के लिए तीनों जगह एल एल शेप में दोनों जगह रख देंगे और वो डिटर्मिनेंट जीरो के इक्वल रख देंगे या जीरो निकाल लेंगे। बात समझ आई क्या? कोई doubt? Sir circle, parabola, ellipse, hyperbola कब रिप्रेजेंट करेगा? बात करेंगे ना, वो जब चैप्टर हम शुरू करेंगे तब बात करेंगे। अभी फिलहाल तो स्ट्रेट लाइंस पर फोकस करिए, है ना। चलिए आगे हम बढ़ते हैं और आगे हम चीज़ें समझने की कोशिश करते हैं। मतलब बेसिकली मैं आपको चांद दिखा रहा हूँ, आप उंगली देख रहे हो, आप अभी ये समझो, बाकी चीज़ें हम बाद में देखेंगे, है ना।
अब अगर बात करें, अगर हम बात करें तो सर इन स्ट्रेट लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन भी होता है क्या? होता है, पर मैं नहीं कहूँगा कि आप ये फॉर्मूला याद करें। क्यों याद करना है, बात समझो। क्वेश्चन कितने आसान होंगे समझो। आपकी इक्वेशन जो बनेगी वो कैसे बनेगी सर? दो लाइंस रही होंगी, A one X plus B one Y plus C one is equal to zero, और दूसरी लाइन क्या रही होगी, A two X plus B two Y plus C two is equal to zero. ये मैं ऐसे ही वेरिएबल फॉर्म में लिख दे रहा हूँ, ये इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगी ना, यहाँ पे कोई नंबर्स होंगे। अब सर अगर इन दोनों की वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन का मतलब समझ रहे हो ना आप, ऐसी कुछ दो स्ट्रेट लाइंस का पेयर जिन्हें एक कॉमन इक्वेशन से हम डिनोट कर रहे हैं। ऐसा कर सकते हैं सर? बिल्कुल कर सकते हैं। तो मेरा ये कहना है कि सर अगर मुझसे कभी कोई पूछे कि इनका भी पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो बहुत आसान है। आपने जब फैक्टराइज किया ना तो आपने जो ये एक इक्वेशन बनाई ना वो किसी एक लाइन की होगी, और ये जो दूसरी इक्वेशन बनाई ना वो किसी और लाइन की होगी। क्या ये बात आप समझ पाए? और जब इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करोगे, क्या आपको दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन सॉल्व करते नहीं आती? A one X plus B one Y plus C one is equal to zero, और दूसरी लाइन हो जाएगी A two X plus B two Y plus C two is equal to zero. Sir ये तो हम जानते हैं, ये आपकी linear lines, linear straight lines की इक्वेशन है, याद आ रहा है क्या? तो क्या मैं इन्हें सॉल्व नहीं कर सकता? मेरे ख्याल से तो सर मैंने इन्हें सॉल्व करना सीखा है, elimination and substitution. Sir x या वाई में से कहीं से भी कोई वेरिएबल हम एलिमिनेट कर देंगे, फिर जो एक्स की या वाई की जो वैल्यू आएगी वो किसी इक्वेशन में रख देंगे और उससे हम बचे हुए दूसरे वेरिएबल की भी इक्वेशन निकालेंगे और उसके थ्रू हम बहुत ईजीली अपने एक्स और वाई निकाल लेंगे। और वो एक्स और वाई कुछ नहीं होगा, वो यही तो होगा जो इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा। तो मैं कह रहा हूँ बहुत कॉम्प्लिकेटेड सी प्रोसेस नहीं है। आपकी जो भी इक्वेशन बनी हो, जो भी इक्वेशन उसने आपको दे रखी हो, कैसे ए एक्स स्क्वायर है ना, plus of course let's say B Y square plus of course let's say मैं सी यहाँ लिख लेता हूँ, फिर मैं लिख लेता हूँ टू जी एक्स, फिर मैं लिख लेता हूँ टू एफ वाई प्लस फिर मैं क्या लिख लेता हूँ एफ जी है ना, एफ जी एच है ना। तो एफ के साथ जी के साथ एक्स मैंने कुछ गड़बड़ ले लिया क्या, क्योंकि मैं उस कन्वेंशन को फॉलो करना चाह रहा हूँ ताकि आपकी कुछ गड़बड़ ना हो, है ना। तो two G X plus two F Y plus two H X Y is equals to zero. बस ये वही तरीका है, कांस्टेंट हम यहाँ रखते थे, इसको हम वहाँ रख लेते थे, बस मैंने इस बार इस तरीके से लिख लिया ताकि आपका ए बी सी और एफ जी एच इस तरीके से आ जाए। फिर भी मैंने एफ को वहाँ रखा है और इस तरीके से मेरे ख्याल से तो मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर दे रहा हूँ, जैसा वो ले रहा है बस वैसे ही ले लेते हैं ताकि आपके वेरिएबल्स की गड़बड़ ना हो और आप अननेसेसरीली कंफ्यूज ना हो, है ना। तो एफ जी एच ऐसे ही ले रहा है, बहुत बढ़िया। तो इस तरीके से आप चीज़ें लेकर आओगे। मैं वापस काम की बात पर आऊँ तो मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि जो आपको स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन दी जाएगी, पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन की, वो क्लब्ड मैनर में ऐसे दी जाएगी। हम क्या करेंगे, चूंकि वो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशन है तो उसे मैं फैक्टराइज कर लूंगा, तो वो जो दो स्ट्रेट लाइंस आएंगी उन्हें हम सॉल्व कर लेंगे। Did you all get my point? And I hope you are realising कि चीज़ें आसान है, बहुत टफ नहीं है। आपको ये फैक्ट डाइजेस्ट हो रहा है या नहीं कि दो स्ट्रेट लाइंस की इक्वेशंस को क्लब करके एक सिंगल इक्वेशन से भी जाहिर किया जा सकता है। ये फैक्ट डाइजेस्ट हो रहा है या नहीं, और वो किस पॉइंट से पास होती है उसको निकालने का तरीका भी बड़ा सिंपल सा है। सर वो जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस दी जाएगी उसे फैक्टराइज कर लेंगे और उसे फैक्टराइज करके जब आप सॉल्व कर लोगे, आई होप आपको लीनियर इक्वेशन सॉल्व करते आता है, तो उससे आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिल जाएगा। क्या ये बहुत डिफिकल्ट स्टेटमेंट है, क्या ये बहुत कंफ्यूजिंग सी बात है? आई थिंक सॉर्टेड सा, सीधा सा, डायरेक्ट सा एक्सप्रेशन है। करेंगे कैसे, कुछ एग्जाम्पल से ज़रूर हम देखेंगे, पर मेरा यकीन है ये कंसेप्ट ज़रूर बहुत डिटेल्ड मैनर में आपको समझ आ रहे हैं। अब वो क्या कह रहे हैं सुनिएगा ध्यान से। The point of intersection can also, अब एक बहुत एक अच्छा सा, पता है इसे मैं कहूँगा, इसे मैं कहूँगा आपके लिए एक शॉर्टकट। वैसे तो शॉर्टकट होते नहीं हैं, बट मैं इसे अच्छा वर्ड दूँ तो मैं इसे कहूँगा शॉर्ट टेक्निक। किस चीज़ की शॉर्ट टेक्निक? आपकी वो जो straight line, pair of straight lines की इक्वेशन दी जाती है ना, उसके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालने की। सर क्या टेक्निक है वो? उसके लिए आप क्या करोगे पता है, आप पार्शियल डिफरेंशिएशन यूज करोगे। पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब है कि सर जो आपकी इक्वेशन आपको दी जाती है ना, जो इक्वेशन आपको दी जाती है, जैसे कि आपको क्या इक्वेशन दी जाती है, हमें जो इक्वेशन दे दी जाती है वो होती है ए एक्स स्क्वायर है ना, plus b y square plus c है ना। फिर आप क्या लिख लेते हो सर, टू जी एक्स है ना, plus two f y plus two h x y is equals to zero. इस इक्वेशन का दो सीधा सीधा काम कर लो सर, आप आप मत करो, आप मत करो फैक्टराइज, आप मत करो फैक्टराइज और फैक्टर करके दो इक्वेशन निकालो, फिर उन्हें सॉल्व करो और एक्स वाई निकालो। मैं सिखा रहा हूँ आपको शॉर्ट टेक्निक कि ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन्स है ये किस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है, उसको निकालने का एक और आसान तरीका है। कैसे सर, सुनिएगा। पार्शियल डिफरेंशिएशन कंसेप्ट मैं थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूँ, घबराना मत। जब हम कैलकुलस पढ़ेंगे तब हम डिफरेंशिएशन के बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे, पर अगर मैं पार्शियल डिफरेंशिएशन की बात करूँ तो पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब है कि इस इक्वेशन में एक बार आप x को कांस्टेंट मान के डिफरेंशिएट कर दीजिए, एक बार y को कांस्टेंट मान के डिफरेंशिएट कर दीजिए। जैसे मैंने y को कांस्टेंट अगर माना तो y को कांस्टेंट अगर माना तो ax स्क्वायर का differentiation I think two a x, इसे कांस्टेंट माना y को तो भी तो ऑलरेडी कांस्टेंट था तो जीरो, ये भी जीरो। टू जी एक्स का डिफरेंशिएशन सर वो हो जाएगा टू जी, समझ में तो आ रहा है। और क्या सर, टू एफ वाई, तो टू और एफ तो कांस्टेंट थे, y को भी हमने कांस्टेंट माना है क्योंकि हम पार्शियल डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, तो zero. Two h x y का डिफरेंशिएशन टू एच वाई, ये कितना आ जाएगा two h y. I hope ये बातें समझ आ रही हैं। और इसमें से अगर मैं टू कॉमन ले लूँ, अगर मैं इसमें से टू कॉमन ले लूँ तो ये बन जाता है ए एक्स, यहाँ से क्या मिलेगा एच वाई, और यहाँ से क्या मिलेगा g is equal to zero. Similarly similarly हमने पार्शियल डिफरेंशिएशन किया एक्स के रिस्पेक्ट में, अब पार्शियल डिफरेंशिएशन करिए वाई के रिस्पेक्ट में। जब आप पार्शियल डिफरेंशिएशन करेंगे वाई के रिस्पेक्ट में तो देखो एक constant term zero, b y square का डिफरेंशिएशन टू बी वाई, सुन रहे हो क्या, सी का differentiation zero, two g x constant term zero क्योंकि एक्स कांस्टेंट है, राइट, टू एफ वाई का डिफरेंशिएशन टू एफ और टू एच एक्स वाई का डिफरेंशिएशन, वापस वही बात कि वाई जो है इसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो टू एच एक्स बचेगा, तो ये हो जाएगा two h x is equals to zero. क्या आप बात समझ पा रहे हो? यहाँ से भी टू कॉमन लेंगे तो एक इक्वेशन बनेगी b y प्लस मैं लिख देता हूँ let's say h x plus क्या f is equal to zero. ये जो दो इक्वेशंस बनी है ना, ये जो दो इक्वेशंस बनी है ये पार्शियल डिफरेंशिएशन से बनी है। और अब आप चाहें तो इन दोनों को सॉल्व कर लीजिए, इससे और इससे सॉल्व कर लीजिए, उससे भी जो x और y आएंगे, इन दोनों को सॉल्व करके भी जो x और y आएंगे वो भी वही कोऑर्डिनेट होंगे जिनसे ये pair of straight lines pass होती हैं। बहुत कंफ्यूज तो नहीं कर दे रहा हूँ स्टूडेंट्स, क्या आप समझ पा रहे हो चीज़ें कैसे हो रही हैं? बहुत दिक्कत तो नहीं हो रही है इस स्टेटमेंट को या इस फीचर को समझने में कि आप या तो इसे फैक्टराइज कर लीजिए, दो स्ट्रेट लाइंस आ जाएंगी, उन्हें सॉल्व कर लीजिए, या फिर एक और आसान तरीका है कि आप उसे क्या कर लीजिए, पार्शियली डिफरेंशिएट, एक बार x के रिस्पेक्ट में, एक बार y के रिस्पेक्ट में, और इन दो लीनियर इक्वेशंस को भी सॉल्व करेंगे तो ये भी आपको वही x वही y देगा। बहुत कंफ्यूजिंग तो नहीं हो रहा है, अंडरस्टैंड थ्योरी थोड़ी ज़्यादा हो रही है, इलस्ट्रेशंस बस मैं लाने ही वाला हूँ, बट यहाँ तक चीज़ें आसानी से समझ आ रही होंगी बिना ज़्यादा बहुत प्रॉब्लम क्रिएट किए। और अगर यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो रही है, देखो वो कह रहा है कि आप इस तरीके से फॉर्मूला याद रख सकते हो, but again I don't recommend. कैसे याद रखोगे इतनी अजीब अजीब चीज़ें? नहीं सर मैं तो रट लूंगा। आप मत रटिए प्लीज़, आप क्यों रटते हो, आप क्यों याद रखते हो? मैं कहता हूँ जब चीज़ें लाइफ में समझ कर अच्छे से की जा सकती है तो क्यों रटना है, और उसके भी अच्छे अच्छे शॉर्ट टेक्निक्स हम बना रहे हैं ना। क्या आपको बात समझ आ रही है? मतलब अभी तक की मैं सारी बातें बॉयल डाउन करूँ ना तो सीधी सीधी सी बात है, तीन बातें जो आपको नोट डाउन करनी चाहिए थी कि सर अगर आपके पास स्ट्रेट लाइन है a x square plus b y square plus c, है ना, plus two g x plus two f y, ये मैं बार बार आपको लिखकर बता रहा हूँ ताकि आपको याद रह जाए कि हम एक, एक स्पेसिफिक कन्वेंशन फॉलो कर रहे हैं, है ना। इसमें क्या सर, पहली बात तो it represents a pair of straight line only when, only when क्या, जब आपके क्या ए बी और सी, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, वाई स्क्वायर का कोफिशिएंट और कांस्टेंट टर्म डायगोनल पर, और फिर क्या sir F G H, F G H मतलब वाई का कोफिशिएंट, जी एक्स का कोफिशिएंट और एक्स वाई के कोफिशिएंट्स का हाफ, है ना। तो यहाँ पे क्या रख दोगे आप, एफ जी एच। मैंने कुछ गलत लिखा है क्या? शायद मैंने कुछ गलत लिखा है, बस एक बार इसको चेक कर लेते हैं। उनका क्या तरीका था, एफ जी एच वो इस तरीके से लिखते थे, I am really sorry for that, I am really sorry for that. F G H को वो लिखते हैं एच जी एफ, है ना। तो आप लिखोगे एच जी एफ यहाँ पर भी और यहाँ पर भी एच जी एफ, और जब आप इस डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालेंगे तो ये आना चाहिए zero, that represents a pair of straight lines which passes through a certain point. And whenever we ask to figure out that through which certain point it passes, वो कौन सा एक पॉइंट है जिससे पास होती है, तो दो तरीके sir. One of the ways is you factorize this, you factorize this, आप इसको फैक्टराइज कर दीजिए। फैक्टराइज करना मतलब दो अलग अलग लीनियर इक्वेशंस में कन्वर्ट हो जाएगी। Let's say a one x plus b one y plus c one, और इधर आ जाएगा a two x plus b two y plus c two, है ना। और इन दोनों को सॉल्व करके निकाल लो। और एक और तरीका क्या, एक सबसे अच्छा तरीका हमने सीखने की कोशिश की, पार्शियल डिफरेंशिएशन। एक बार x के रिस्पेक्ट में, एक बार y के रिस्पेक्ट में। X के रिस्पेक्ट में जब किया तो y को कांस्टेंट मान लिया, जब y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट किया इस इक्वेशन को तो x को कांस्टेंट मान लिया। जो लीनियर इक्वेशंस बनी उन्हें सॉल्व कर लीजिए, उससे भी x और y वही आएंगे।
बहुत हेवी, बहुत मुश्किल, बहुत टफ या बहुत कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं हो रहा है स्टूडेंट्स? क्या ये हर एक चीज़ अच्छे से समझ आ रही है? तो क्या मैं थोड़ा आगे बढ़कर कुछ और चीज़ें आपको एक्सप्लेन करूँ, चलेगा क्या? ये रहा आपके सामने आज का पहला क्वेश्चन, उन्हीं सारी बातों को डाइजेस्ट करवाने के लिए जो अभी तक हमने सीखी। I hope बहुत ज़्यादा नहीं हो गया और आप इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हो। एक बार ज़रा स्क्रीन पॉज कर लीजिए, खुद से ट्राई कर लीजिए, वरना मैं तो डेफिनेटली करवाऊंगा। देखो क्या लिखा हुआ है, I hope आपने ट्राई किया। मैं क्वेश्चन ज़रूर समझाता हूँ, इस बार भी एक बार स्क्रीन पॉज करके ट्राई करना हो जाएगा। पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस, ये आपकी वही पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, है ना, सेम वही सारी चीज़ें, a x square plus two h x y plus b y square plus two g x plus two f y plus c. वो ये कह रहा है it intersect on the y axis. ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस है ये वाई एक्सिस पर इंटरसेक्ट करती हैं, तो आपको प्रूव करना है कुछ ऐसा। सारे क्वेश्चन का, पूरे क्वेश्चन का क्रक्स यहाँ छुपा हुआ है, बस इसमें छुपा हुआ है। मैं कह रहा हूँ बस इस लाइन को ठीक से पढ़ लो, आप बहुत ईजीली आंसर बता पाओगे। आप सोच पा रहे हो स्टूडेंट्स क्या दिमाग में आ रहा है? देखो मेरा कहना है सर एक काम करो, पहली बात तो ये एक equation of pair of straight lines है, तो इसमें हम डिटर्मिनेंट वाली कंडीशन लगा देंगे, लेकिन आप इस इस क्रक्स को समझो। यहाँ पर वो कह रहा है, ध्यान से सुनिए, ये अगर वाई एक्सिस है और ये एक्स एक्सिस है, तो ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है ना, ये जो पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइन है, this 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 intersect on y axis. तो ये जो दोनों लाइंस है ना, ये जो दोनों लाइंस है सर, ये दोनों लाइंस वाई एक्सिस पर इंटरसेक्ट करती हैं, मतलब इन दोनों लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या है, वाई एक्सिस। मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूं कि सर इन दोनों लाइंस का अगर पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वाई एक्सिस, तो let's say zero comma y one वो पॉइंट है जहां पर वो इंटरसेक्ट करेगी, क्योंकि वाई एक्सिस है। तो वाई एक्सिस पर अगर ये इंटरसेक्ट करेंगे तो कहना है इसे जीरो कॉमा वाई वन इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, बिल्कुल करेगा। तो जीरो कॉमा वाई वन पास किया तो जीरो के कारण ये जीरो, ये हो जाएगा two h x y one, x तो बिल्कुल नहीं, वापस ये जीरो हो जाएगा, हम रियली सॉरी मैंने ध्यान नहीं दिया। यहाँ पर एक्स की जगह जीरो रखोगे वापस पूरा जीरो हो जाएगा, ये हो जाएगा बी वाई वन स्क्वायर, ये वापस जीरो, ये हो जाएगा टू एफ वाई वन, सही लिख रहा हूँ क्या, और ये हो जाएगा plus c is equal to zero. अब आप एक बात समझो, ये मुझे मिल रही है वाई वन में quadratic, I repeat my statement, मुझे मिल रही है वाई वन में क्वाड्रेटिक, लेकिन वाई वन की मेरे पास कितनी वैल्यूज हैं? क्या मेरे पास वाई वन की दो वैल्यूज हैं? नहीं सर, ये ऐसा थोड़ी हो रहा है कि ये लाइन वाई एक्सिस को कहीं और इंटरसेक्ट कर रही है और ये कहीं और कर रही है, ये दोनों जहां इंटरसेक्ट कर रही है वो है आपका वाई एक्सिस। तो इन दोनों लाइंस का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो वाई एक्सिस पर कहीं है, मतलब वो एक ही पॉइंट है, मतलब वो वाई वन की मुझे एक ही वैल्यू मिलनी चाहिए। सर अगर इस क्वाड्रेटिक को मैं सॉल्व करूं तो क्वाड्रेटिक क्या कहता है कि सर इसके तो दो रूट्स भी हो सकते हैं, पर क्या इसका एक रूट भी होता है? हाँ सर होता है। एक रूट कब होता है? याद करो क्वाड्रेटिक, अगर मैं आपको क्वाड्रेटिक का कंसेप्ट याद दिलाऊं तो सर क्वाड्रेटिक में हमने पढ़ा है a x square plus b x plus c is equal to zero, ये आपकी क्वाड्रेटिक होती है। सर क्वाड्रेटिक के रूट्स अगर सेम हो तो आप कहते हो जो डिस्क्रिमिनेंट होता है वो जीरो होता है, मतलब आप कहते हो b square minus four a c zero के इक्वल होता है या b square four a c के इक्वल होता है अगर क्वाड्रेटिक का एक ही रूट हो। फॉर क्या, ये कौन सी कंडीशन है? टू हैव कैसे root sir, equal and real roots. क्या आपको ये कंडीशन याद है स्टूडेंट्स? आई होप आप भूले नहीं हो। अच्छा सर, अगर इस बात पर बात की जाए तो क्या इसके भी रूट्स निकाले जा सकते हैं? रूट्स का मुझे नहीं पता, पर क्या मैं इसके डिस्क्रिमिनेंट को लेकर कोई टिप्पणी कर सकता हूँ? देखना, ये हो जाएगा आपका ए, ये हो जाएगा आपका बी और ये हो जाएगा सी। तो बी स्क्वायर मतलब टू एफ का होल स्क्वायर है ना, minus four A C, so minus four into A यानी बी और सी यानी सी। किसी भी स्टूडेंट को कोई दिक्कत? यहाँ से देखो ये हो जाएगा फोर एफ स्क्वायर, ये फोर और ये फोर गया तो एफ स्क्वायर किसके इक्वल आ जाएगा सर? एफ स्क्वायर आ जाएगा ए सी के equal. F square turns out to be A C. अब मेरा कहना है कि सर हमने एक कंडीशन पढ़ी थी, हमने एक फॉर्मूला पढ़ा था, इस इस एक्सप्रेशन को लेकर एक फॉर्मूला पढ़ा था, याद आ रहा है आपको ये फॉर्मूला? याद करो स्टूडेंट्स, हमने ये फॉर्मूला पढ़ा था, कौन सा वाला याद करो कि सर ये जो आपकी इक्वेशन है, ये जो स्ट्रेट लाइन की पेयर ऑफ इक्वेशंस हैं, ये एक दो स्ट्रेट लाइंस को रिप्रेजेंट करता है, मतलब ये पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस को ही रिप्रेजेंट करता है। उसके लिए आपने फॉर्मूला पढ़ा था A B C two F G H minus A F square minus B G square minus C H square. या तो ये फॉर्मूला याद रख लो या फिर आप डिटर्मिनेंट याद रख लो। अगर मैं फॉर्मूला याद रखकर ये वैल्यूज यूज करना चाहता हूँ, कौन सा फॉर्मूला स्टूडेंट सुनिएगा, फॉर्मूला क्या है सुनिए सर, फॉर्मूला है ए बी सी है ना, माइनस ऑफ कोर्स कितना, sorry plus two F G H. मैं सीधे सीधे फॉर्मूले में रखना चाह रहा हूँ ताकि डिटर्मिनेंट सॉल्व करने से अभी फिलहाल हम बच जाएं। फिर ये आ जाता है ए एफ स्क्वायर, फिर क्या दिया है सर बी जी स्क्वायर और सी एच स्क्वायर, तो फिर क्या दिया हुआ है minus B G square minus C H square. क्या ये बात आपको समझ आ रही है? आई होप ये फॉर्मूला वही डिटर्मिनेंट का एक्सटेंशन है, इसी में मैं फॉर्मूला लाना चाह रहा हूँ। फॉर्मूला क्यों लाना चाह रहे हो? क्योंकि देखो हमने क्या वैल्यू निकाली सर, हमने जो जस्ट अभी सॉल्व करके वैल्यू निकाली वो है एफ स्क्वायर की वैल्यू ए सी। हमने एफ स्क्वायर की वैल्यू क्या निकाली है सर, ए सी। बहुत ध्यान से सुनना, जब आप कहते हो कि आपने निकाली है सर एफ स्क्वायर की वैल्यू ए सी, तो मेरा कहना है इससे और इससे आप कुछ वर्कआउट कर सकते हो क्या? इन दोनों को ज़रा देखो ध्यान से और इन दोनों इन्फॉर्मेशन को यूज़ करो, इन दोनों इन्फॉर्मेशन से फाइनल कोई कंक्लूजन निकालो, आप एक बहुत इंपॉर्टेंट कंक्लूजन की तरफ बढ़ जाओगे। आई रिपीट माय स्टेटमेंट, ये जो एफ स्क्वायर की वैल्यू आपको ए सी जो मैं बताना चाह रहा हूँ, बस इस वैल्यू से कुछ चीज़ें फिगर आउट करो। देखो कैसे, समझना बात को। सर एफ स्क्वायर यहाँ पे अगर मैं ए सी रखूँ तो कुछ हो सकता है क्या? वही मैं कहना चाह रहा हूँ। जैसे ये लिखा हुआ है ए बी सी, इसे रहने दीजिए ए बी सी, ये टू एफ जी एच को भी टू एफ जी एच रहने दीजिए, है ना। यहाँ पे एफ स्क्वायर की जगह अगर ए सी रखा तो ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा माइनस ए स्क्वायर सी। कोई दिक्कत तो नहीं है, आई होप आपको बात समझ आ रही है। एफ स्क्वायर की जगह अगर ए सी रखा तो हो जाएगा minus A square C minus B G square minus C H square is equal to zero. क्या ये एक्सप्रेशन आपको दिख रहा है? क्या यहाँ पर कोई भी परेशानी किसी भी स्टूडेंट को? अब ध्यान से सुनना स्टूडेंट, हमें क्या प्रूव करना है इस बारे में बात करते हैं। हमें जो फाइनल कंक्लूजन लेकर आना है, हमें जो पॉइंट प्रूव करना है वो क्या कि सर जो आपका टू एफ जी एच है, जो आपका टू एफ जी एच है वो B G square plus C H square के इक्वल होगा। Did you all get my point? They are asking you to prove this that 2FGH जो है, 2FGH जो है वो BG square plus CH square के इक्वल होगा।
आई होप आपको ये बात समझ आ रही है। वो बोल रहा है आपसे कि टू एफ जी एच जो है वो B G square plus C H square के इक्वल होगा। देखो बहुत सारी चीज़ें आपके सामने हैं, अगर आप चीज़ें सोच पाओ तो। मेरा आपसे कहना है कि क्या इस ए बी सी से, क्या इस ए बी सी से आप यहाँ से और यहाँ से कुछ निकाल सकते हो क्या? क्योंकि देखो मुझे कुछ तो दिख रहा है कि two F G H sir B G square plus C H square के इक्वल आ जाएगा, लेकिन यहाँ इस ए बी सी और इस ए स्क्वायर सी का आप क्या करोगे, बस मुझे वो गड़बड़ लग रही है, क्योंकि सर यहाँ तो ए बी सी दिख रहा है लेकिन ये है आपका ए एफ स्क्वायर, ये है आपका ए एफ स्क्वायर। बस एक बार मैं चेक कर लेता हूँ कि मैंने इसे तो कुछ गलत नहीं निकाला। अगर मैं इस वाले पार्ट को ध्यान से देखूँ तो ये था आपका बिल्कुल सही, मैंने एक पार्ट गलत लिखा है बस कि यहाँ पर ए सी नहीं होना चाहिए था स्टूडेंट्स, मैंने बस इसे गलत लिखा। आप में से कई सारे स्टूडेंट्स ने हाईलाइट भी किया होगा कि सर ये हो जाएगा आपका B square minus four A C, तो वो ए बोलने में मैंने बोला ए होगा लेकिन यहाँ क्या लिखना चाहिए था बी, तो ये हो जाएगा फोर बी सी, है ना। तो फोर बी सी जैसे ही आएगा तो यहाँ एफ स्क्वायर की वैल्यू क्या होगी, एफ स्क्वायर की वैल्यू एक्चुअली होगी आपकी सर बी सी। अगर आप यूज़ करना चाह रहे हो एफ स्क्वायर की वैल्यू क्या सर बी सी, तो चीज़ें थोड़ी सी बदल जाएंगी, क्योंकि सर एफ स्क्वायर की वैल्यू जब आप रखोगे यहाँ पर बी सी तो बिल्कुल सर चेंजेस ही आ जाएंगे कि ये हो जाएगा माइनस ए बी सी, ये कितना हो जाएगा स्टूडेंट सर, ये हो जाएगा माइनस ए बी सी। और आई थिंक अब आप सभी को ये आंसर दिख रहा होगा, जो गलती मुझसे हुई वो आप सबने नोटिस की होगी कि सर इसे और इसे कैंसिल किया, तो क्लियर सी बात है टू एफ जी एच किसके इक्वल होगा इन दोनों के, जो कि आपका फाइनल कंक्लूजन। बहुत टफ क्वेश्चन नहीं था ये, ये एक ऑब्जर्वेशन पर बेस्ड क्वेश्चन था जो आसानी से क्रैक किया जा सकता था अगर आपने इस प्रॉब्लम को इस तरीके से विजुअलाइज किया होता कि सर देखो बड़ी सिंपल सी बात है, आपको क्या करना है, आपको बस ये इंश्योर कर लेना है कि वो दोनों लाइंस जहाँ इंटरसेक्ट कर रही है वो पॉइंट है वाई एक्सिस पर, और ऐसा कुछ है तो वो जीरो कॉमा वाई वन जैसे कोऑर्डिनेट होंगे। तो मैं क्या कंडीशन अप्लाई कर दूंगा कि सर ये बन रही है क्वाड्रेटिक, लेकिन इक्वेशन का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, मतलब दोनों लाइन्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन तो एक ही है ना, मतलब वाई एक्सिस और ये दोनों स्ट्रेट लाइन्स कॉन्करेंट हैं वाई एक्सिस पर ही। और अगर ऐसा है तो मैं क्या कहूँगा सर, मैं कहूँगा कि इसका एक ही रूट होना चाहिए, इक्वल एंड रियल रूट। वहाँ डिस्क्रिमिनेंट को जीरो रखकर हमने ये कंडीशन निकाली, और अब आप चाहते तो या तो आप इक्वेशन में रख दो या फिर आप सिंपल डिटर्मिनेंट सॉल्व कर लो। डिटर्मिनेंट कौन सा याद आ रहा है स्टूडेंट्स, हम डिटर्मिनेंट कौन सा निकालते हैं, हम डिटर्मिनेंट निकालते हैं कि सर ये ए बी और सी, पहले तो आप यहाँ रख लेते हो, याद आ रहा है स्टूडेंट्स, भूले तो नहीं हो। और आपके कौन कौन सी चीज़ें, एफ जी और एच, सॉरी एच जी और एफ, ये जो है आपकी तीन चीज़ें, एच जी और एफ यहाँ और एच जी और एफ यहाँ, ये तीन वैल्यूज आप सॉल्व करते हैं ना। और बस मेरी दरख्वास्त आपसे इतनी सी है कि एफ स्क्वायर की जगह आप क्या रख देते, एफ स्क्वायर की जगह आप बी सी रख देते तो भी आपका यही रिजल्ट आपको यहाँ से भी आ जाता। मैं कहना चाह रहा हूँ अगर फॉर्मूला याद रह जाए कभी इनकेस तो वैसे सोच लो, या फिर यहाँ एफ स्क्वायर की जगह, मतलब एफ स्क्वायर की जगह पहले से सॉल्व करना, जहाँ जहाँ भी एफ स्क्वायर दिखे वो वही बन के आएगा वापस, जहाँ जहाँ भी एफ स्क्वायर दिखे वापस आप क्या रख देना बी सी। मैंने इसलिए इसे यहाँ पे सॉल्व नहीं किया क्योंकि यहाँ पे इससे करता तो भी वहीं जाता, इसलिए मैंने डायरेक्ट फॉर्मूला यूज़ किया। But I personally don't recommend कि आप फॉर्मूला रटें, आप इसे याद रखिए, आप इसे बना लोगे। आई होप आपको ये बात याद रहेगी। अच्छा, अभी एक हल्का सा ग्लिम्स मैंने आपको दिया है पेयर ऑफ स्ट्रेट लाइंस पर, यहाँ पर इस पर्टिकुलर टॉपिक के अंदर। अभी फ़िलहाल इस पर और भी कई सारे क्वेश्चंस बाकी हैं जिन्हें हम और डिटेल्ड मैनर में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर इसी टॉपिक का और हम कंटिन्यू करेंगे जिसमें और सारे क्वेश्चंस लेकर आएंगे ताकि इस टॉपिक को थोड़ा और कंसोलिडेटेड मैनर में आपको समझा और सिखा पाऊँ। ये सारी बातें याद रखिएगा स्टूडेंट्स की पूरा free of cost quality online education platform जिसमें आपको कुछ पे नहीं करना है, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना है, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, कोई ट्रायल वर्जन या पेड वर्जन नहीं है हमारा। इस सिंगेज की बुक के थ्रू आपको मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की iit-jee mains और एडवांस की हम तैयारी करवा रहे हैं स्टूडेंट्स, जहां पर आपको सिंगेज के पांचों पार्ट्स यानी coordinate geometry, calculus, vectors in three D, algebra and of course trigonometry, हम सारी चीज़ें वन आफ्टर अनदर करेंगे और हर एक चैप्टर को डिटेल में कई सारे इलस्ट्रेशन, एग्जाम्पल्स और न्यूमेरिकल्स के थ्रू करेंगे। और इसी के साथ साथ आपको हर चैप्टर के एंड में जेईई एडवांस में आए हुए प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस भी सॉल्व करवाएंगे उस चैप्टर पर बेस्ड। इसी के साथ साथ स्टूडेंट्स निश्चिंत रहिए, पूरी तैयारी बहुत अच्छे से होगी और अच्छे से कंसोलिडेटेड मैनर में आपको हर एक टॉपिक, हर एक कंसेप्ट सिखाया, पढ़ाया और समझाया जाएगा। और ये सब कुछ होगा एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको नोट्स या ई बुक्स को लेकर अगर हमारी एक्सेस चाहिए बुक्स की, तो आप हमारी टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। गेट नोट्स आपको एक लिंक दिखाई देगा इन वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ के थ्रू आप नोट्स की भी एक्सेस को लेकर कोऑर्डिनेट कर सकते हैं हमारी टीम से। कहीं कोई परेशानी हो कमेंट में लिखेगा, हम इन्हें पढ़ते रहते हैं, जब भी वक्त मिलेगा रेलेवेंट क्वेरी हुई तो ज़रूर रिस्पॉन्ड और आंसर करेंगे। और क्या सर, और एक और ज़रूरी बात स्टूडेंट्स, कहीं किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो, कहीं किसी न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम हो, उसका फोटोग्राफ या स्क्रीनशॉट लीजिए, हमें फॉरवर्ड करिए, आस्क your doubt पर हम उसे रिजॉल्व करके भी आपको रिवर्ट करेंगे। इसी के साथ साथ स्टूडेंट्स भूलिएगा मत कि किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक अलग अलग बोर्ड्स, अलग अलग मीडियम्स और कई सारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की हम आपको तैयारी करवाते हैं। और क्या स्टूडेंट्स, इन वीडियो से अगर आप अपनी iit-jee mains और एडवांस की मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की सिंगेज बुक के थ्रू तैयारी करने में हेल्प पा रहे हैं तो बिल्कुल इन्हें लाइक करिए। ये प्लेलिस्ट आप सेव करके रख लीजिए, कुछ नहीं करना है स्टूडेंट्स, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, Cengage for IIT JEE mains and advance mathematics, ऐसा आपको एक लिंक दिखाई देगा। इस लिंक पर क्लिक करेंगे प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, वहाँ प्लस बटन आएगा, दबा के रख दीजिएगा तो उससे आपके अकाउंट में प्लेलिस्ट सेव हो जाएगा और आप हमेशा अपडेटेड रहेंगे। आपका डेटा हमेशा सिंक में रहेगा कि कितने वीडियोस रिलीज हो चुके हैं, कितना बाकी है, ताकि आप हमेशा चैनल पर वीडियोस देखते रहें और आपका कोई बैकलॉग क्रिएट ना हो। अच्छा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, हम डेली आपके लिए दो लेक्चर्स लेकर आ रहे हैं ताकि आपका सिलेबस और आपका कोर्स हम टाइमली कंप्लीट करवा दें और आप अच्छे से एग्जामिनेशन में अपीयर हों कॉन्फिडेंटली। बिल्कुल। इसी के साथ साथ स्टूडेंट्स, एक free of cost quality online education platform जो कई सारे स्टूडेंट्स को बेनिफिट कर सकता है, हम चाहेंगे कि आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचाएं ताकि वो भी इसे अवेल करके इससे बेनिफिट हो पाएँ। अपनी iit-jee mains और एडवांस की मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की तैयारी एक थरो, कॉम्प्रहेंसिव और डिटेल्ड मैनर में कर पाएँ। With that students, we are culminating this lecture here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.